Hello friends, welcome to my channel. मैं आपकी होस्ट mamta मलिक। आज आपके लिए सोच रही थी मैं क्या लेके आऊँ, क्योंकि बरसातों का मौसम चल रहा है, सबको चटपटा खाने का बहुत मन करता है। तो मैंने आज सोचा आपके लिए क्या लेके आऊँ, तो इसलिए मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ भुट्टे की चाट, जो कि आप सबको बहुत पसंद आएगी। हेल्दी तो है ही है ये, और टेस्टी भी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। भुट्टे की चाट बनाने के लिए हमने तीन भुट्टे लिए हैं। आप हमेशा स्वीट कॉर्न वाले ही भुट्टे लीजिएगा, ये हमेशा थोड़ा कॉस्टली तो ज़रूर होते हैं, मगर ये सॉफ्ट बहुत बनते हैं और इसकी चाट बहुत टेस्टी बनेगी। भुट्टे की चाट बनाने के लिए हमने जो मसाला तैयार किया है उसमें डाला है काला नमक डाला है, लाल मिर्च डाली है, चाट मसाला डाला है और भुना हुआ जीरा डाला है। भुट्टे को चटपटा बनाने के लिए हमने गुड़ और इमली की चटनी ली है, जिसको मैं आपको सिखा चुकी हूँ पहले भी, और इसका लिंक मैं आपको शेयर कर दूँगी। और साथ में हमने एक नींबू लिया है और इससे इसका टेस्ट और भी चटपटा हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं अपनी भुट्टे की चाट। अपने भुट्टों को हम अच्छे से छील लेंगे और फिर इसकी हम कटिंग करेंगे और इसको फिर हम पानी में बॉईल करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, हमने अपने सभी भुट्टों को अच्छे से छील लिया है और उसकी अब कटिंग कर ली है हमने, और अब इसे हम बॉईल करेंगे। सबसे पहले अपनी हम गैस ऑन करेंगे। हम इसके अंदर तीन गिलास पानी डालेंगे। आप अपनी छल्लियों के हिसाब से डाल सकते हैं पानी। छल्ली उबालने के लिए हम लोग आधा चम्मच नमक का डाल रहे हैं। आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से नमक कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब अपनी हम छल्लियों को पानी के अंदर डालेंगे बॉईल करने के लिए। अब इसका हम कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और चार से पाँच हम लोग विसल बजाएंगे, जिससे चार से पाँच मिनट लगेंगे। फ्रेंड्स, हमारी Challi बॉईल हो गई है। अब इसे हम खोल कर देखेंगे। अब हम अपनी नाइफ से चेक करते हैं कि हमारी Challi अच्छे से बॉईल हुई है कि नहीं। हाँ फ्रेंड्स, हमारी Challi अच्छे से बॉईल हो गई है। तो फ्रेंड्स, हमारी छल्लियाँ अच्छे से बॉईल हो गई हैं। अब इन्हें हम निकाल लेंगे। अब हमारे भुट्टे बॉईल होकर रेडी हो गए हैं। अब इसके ऊपर हम लोग चाट मसाला, चटनी और नींबू डालेंगे। अब अपने भुट्टों के ऊपर इमली और गुड़ की चटनी डालेंगे, जिससे इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा।
अब इसके ऊपर हम अपना बना हुआ मसाला डालेंगे। अब इसके ऊपर हम लोग नींबू डालेंगे, जिससे इसका टेस्ट और भी चटपटा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए हमारी भुट्टे की चाट रेडी हो गई है। तो आप इसे बच्चों को बनाकर खिलाएंगे, बच्चों को इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा और साथ में ये बहुत हेल्दी भी चाट है। आप इसे रोज़ बच्चों को बनाकर खिलाएंगे तो बहुत अच्छा लगेगा बच्चों को भी। तो फ्रेंड्स आपको मेरी भुट्टे की चाट की रेसिपी कैसी लगी है? अगर आपको अच्छी लगी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं और मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और मुझे सपोर्ट करें। Thank you.